अगर आपके पास बहुत ही कम टाइम है, क्योंकि आप जॉब करते हैं या फिर आप कोई और बिजनेस करते हैं या फिर आप स्टडी करते हैं और आप चाहते हैं कि बहुत ही कम टाइम को डेडिकेट करते हुए अगर ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा बनाया जा सकता है कि नहीं, तो आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि अगर आपके स्ट्रेटजी पे आपका बहुत अच्छा कमांड है तो आप कम टाइम डेडिकेट करने के बावजूद भी जो है ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा बना के निकल सकते हैं। निफ्टी का वन मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट मैंने लगाया हुआ है और आज का जो लाइव डेटा है उसके ऊपर मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से कम टाइम देते हुए आधा घंटा एक घंटा भी अगर आपके पास है तो आप जो है पैसा बना के मार्केट से निकल सकते हैं। यहां पे अगर आप देखोगे तो टेलीग्राम का ये चैनल है और यहां पे मैंने जो कुछ ट्रेड्स दिए थे। पहला ट्रेड मैंने दिया था इस वाले कैंडल पे, देखो यहां पे मैं आराम से नौ तीस पे आया, नौ तीस पे यानी कि पंद्रह मिनट पहले मार्केट के अंदर मैंने कैंडल्स को बनने दिया। अब जो स्ट्रेटजी मैं यूज करता हूं वो मुझे अलाउ करता है कि मैं नाइन थर्टी के बाद ही ट्रेड प्लान करूं। तो यहां पे अगर आप देखोगे तो मैंने क्या किया, नौ तीस पे ये वाला एरिया जो है बनाया, ठीक है, और उसके बाद मैंने नीचे का जो है ये वाला एक सपोर्ट वाला ट्रेंड लाइन जो है बनाया और मैंने बोला कि ये जिधर भी ब्रेक होता है उस तरफ का हम ट्रेड लेंगे। तो पहला जो कैंडल था नौ सैंतीस वाले पे मैंने जो है पहला ट्रेड दिया था, ये वाला, ठीक है, देख रहे हो यहाँ पे मैंने बोला जब ये ब्रेक होगा तो हम यहाँ पे एंट्री जो है प्लान करेंगे। अब हुआ क्या, इसमें मुझे एस एल देना पड़ा, फर्स्ट एस एल गिवन, क्योंकि ये थोड़ा सा ब्रेक करने के बाद मार्केट दोबारा से रिवर्स करता है और एस एल ले जाता है, तो पहला एस एल चला गया। उसके बाद क्या हुआ, मैंने सेकंड ट्रेड दिया, कौन सा वाला, इस वाले कैंडल पे। मैं ये सारी चीजें अगर मैं हटाता हूं तो ये वाला कैंडल देख रहे हो आप, ये वाला नौ बयालीस वाला, इस पे मैंने सेकंड ट्रेड दिया था। यहां पे देखोगे टेलीग्राम पे एक मिनट का टाइम फ्रेम है, तो यहां पे देखो मैंने सेकंड वाला जब ट्रेड दिया, इसके अंदर हमारा क्या हुआ, देखो टारगेट हिट हुआ। मैंने बताया भी था, देखो कोई साथ साथ अगर आपके ट्रेड कर रहा होता है ना, जो भी लोग इसके साथ ग्रुप में एडेड हैं उनके साथ अगर मैं ट्रेड कर रहा हूं तो उनको भी हिम्मत मिलता है कि भाई कोई तो है जो मेरे साथ में ट्रेड कर रहा है, और उनको सपोर्ट मिलता है, कब होल्ड करना है, कब ट्रेल करना है, ये तमाम चीजें जो है उनको पता चलता रहता है। और इसमें सारे स्टूडेंट्स हैं मेरे। तो यहां पे अगर आप देखोगे तो मैंने बोला एक और स्पाइक चाहिए कि टारगेट हिट हो जाए, वेट करो, होल्ड करो। उसके बाद यहां पे देखोगे तो ये टारगेट हिट हुआ, मैंने बताया भी यहां पे टारगेट हिट हो गया है। फिर मैंने बोला कि रनिंग कैंडल का वेट करो, हो सकता है रनिंग कैंडल में आपको ज्यादा प्रॉफिट मिल जाए, ठीक है। तो यहां पे मैंने ये बताया। उसके बाद जब एग्जिट करना था तो वो भी मैंने बताया कि exit the position in profit, ठीक है। और मैंने क्या बोला, एक और अपॉर्चुनिटी का वेट करो जहां पे आपको क्या मिले कि एक दोबारा से प्रॉफिट आप बुक कर लो। तो एक में आपका क्या गया, लॉस गया, आपने लॉस दिया। सेकंड में आपने वन is to to का टारगेट लिया, यानी कि लॉस भी रिकवरी हुई, प्रॉफिट भी मिला। और उसके बाद जो थर्ड ट्रेड मैंने दिया, देखो थर्ड ट्रेड नौ इक्यावन पे, ठीक है, ये वाला एंट्री मैंने बताया कि यहां पे आपको एंट्री लेनी है और यहां स्टॉप लॉस का लेवल क्या रहेगा वो भी मैंने यहां पे बता दिया।
अब देखो momentum after resistance break guide करता जा रहा हूं मैं स्टूडेंट्स को। एस एल ट्रेल कहां करना है वो भी बताया, एस एल ट्रेल का लेवल दिया यहाँ पे, देखो यहाँ पे लिख के दिया है कि कहां पे ट्रेल करना है। और उसके बाद आप देखोगे तो जब एग्जिट करना था मैंने बताया कि market is slow, so exit at very close to the target, यानी वन is to के वन is to to का जो टारगेट था उसके बहुत क्लोज में हमने जो है एग्जिट कर दिया। देखो यहाँ पे यहाँ पे एग्जिट किया जहां पे भी मार्केट है, ठीक है, तो इसमें भी प्रॉफिट हुआ। तो टोटल हमने तीन ट्रेड्स लिए जिसमें से दो प्रॉफिटेबल रहे, एक लॉस में रहा। दो जो प्रॉफिटेबल रहे उनके अंदर टारगेट रहा वन is to to का। यानी कि आप सोचो, मैं आपको एक एग्जांपल के लिए बताता हूं, आपने हजार रुपए का रिस्क लिया होता तो दो ट्रेड में आप डबल डबल लेते दो दो हजार रुपए, तो आपके बने कितने, चार हजार। एक ट्रेड में आपने लॉस किया, दिया कितना, हजार रुपए, यानी वन is to to का टारगेट अगर आप रखते हैं तो हजार रुपए आपने दे दिए। चार हजार में से एक हजार आपने निकाला तो बचे तीन हजार रुपए। मैं दो तीन सौ रुपए का ब्रोकरेज भी अगर उसमें से मान लेता हूं तो भी आपको तकरीबन पच्चीस छब्बीस सौ रुपए जो है बच गया सिर्फ हजार रुपए के रिस्क लेने के ऊपर। ये एग्जाम्पल के लिए मैंने बताया। कई लोग जो हैं इसी में कैपिटल को बड़ा रखेंगे तो कैपिटल बड़ा रखेंगे तो प्रॉफिट भी बड़ा मिलेगा। तो ये समझाने के लिए आपको मैंने बताया कि ओवरऑल आप पूरे दिन भर में किस तरीके से आप ट्रेड करते हैं, आप प्रॉफिटेबल निकलते हैं कि नहीं निकलते हैं, ये मैटर करता है। एक ट्रेड में क्या हुआ इससे मैटर नहीं करता है। आपके पूरे दिन भर का ट्रेड जो आपने लिया उसमें आप ओवरऑल प्रॉफिटेबल हैं कि नहीं है। और ये जो सारा काम हुआ है ये आप देखो, सबसे पहला जो मैंने अपडेट दिया है वो कब दिया था मैं आपको दिखा देता हूं। ये दिया था नौ सैंतीस पे, और सबसे आखिरी जो मैंने अपडेट दिया वो कब दिया है, दस बजे, यानी आधे घंटे के अंदर, आधा घंटा भी नहीं लगा, लगभग आधे घंटे के अंदर सारा काम जो है हो गया। और मैंने बता भी दिया कि डन फॉर the day, अब मुझे ट्रेड नहीं करना है। अब दोबारा ट्रेड करूंगा तो लॉस करूंगा, जब मेरा प्रॉफिट बन चुका है तो मैं दोबारा ट्रेड क्यों करूं, और इसीलिए सिस्टम को बंद। इसे कहते हैं ट्रेडिंग। आप अपने सिस्टम को मास्टरी करो, और अगर आपको इस चीज में हेल्प चाहिए, आप इस ग्रुप का पार्ट बनना चाहते हैं, आप कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हैं, आप मेरा संडे का लाइव सेशन ज्वाइन करो, सीखो कि eight E M A, thirteen E M A या फिर फाइव ई एम ए को किस तरीके से यूज किया जाता है, वो मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तीन घंटे का लाइव सेशन होता है और सिर्फ छह लोग उसका पार्ट बन सकते हैं। और उसके बाद मैं आपको टेलीग्राम कम्युनिटी का भी पार्ट बनाऊंगा, इसका पार्ट बन के जो है आप साथ में ट्रेड कर सकते हैं। और उसके बाद आप देखो किस तरीके से आपकी साइकोलॉजी जो है अच्छे तरीके से बिल्डअप होती है। और ऐसे ही ट्रेड करके जो है आप एक दो दिनों में कोई चीज सीख के चाहोगे कि मैं ट्रेड करके पैसा बना लूं, पॉसिबल नहीं है। आपको किसी ट्रेडर के साथ कम्युनिटी का पार्ट बन के रहना पड़ेगा। जब आप कम्युनिटी का पार्ट रहते हैं, आप सीखते हैं कि कहां पे ट्रेल करना है, कहां पे टारगेट टारगेट बुक करना है, कौन सी जगह पे होल्ड करना है। क्योंकि मैं यहां पे देखो लिख के बता रहा हूं एक एक चीज, और ये सारा कुछ वन मिनट के टाइम फ्रेम पे है। सोचो अगर टेन थर्टी के बाद, जबकि तेरह कैंडल हमारा बन जाएगा, अगर मैं यही चीज आपको पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे कराने लग जाऊं तो आपको और बड़ा टारगेट देखने को मिलेगा। ये तो मैं एक मिनट के टाइम फ्रेम पे लगा रहा हूं, कितना फास्ट होता है, ठीक है। और ये मैं आज ही नहीं, देखो इससे पहले भी हमेशा मैं आपको ये चीजें जो है चार्ट के साथ, इमेज के साथ जो है लिख के आपको बताता हूं कहां पे क्या करना है।
किस तरीके से ट्रेंड देखना है, किस तरीके से टारगेट बुक करना है, कितने देर तक होल्ड करना है, कौन सा ट्रेंड लाइन, कौन सा सपोर्ट, सब बना के देता हूं। और जब ये चीजें आप रेगुलर बेसिस पे देखते हैं तो आप मास्टर हो जाते हैं कि स्ट्रेटजी में। ठीक है, तो ये है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक जरूर करना, इससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। और अगर आप नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस जो है मैं आगे भी आपको अपडेट करके देता रहूंगा। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना, क्योंकि बेल आइकन जब प्रेस करेंगे तो वीडियो अपलोड करूंगा, नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाएगा। और ये complete process free of cost है। और संडे वाला लाइव सेशन ज्वाइन करना है, मास्टर क्लास का नंबर जो है seven three zero double three four three six five two आपके स्क्रीन पे है। कॉन्टैक्ट करो, इन्फॉर्मेशन लो और इस टेलीग्राम ग्रुप का पार्ट भी जो है आप बन सकते हैं। अब आप बोलोगे सर आगे की एनालिसिस करके मुझे बताएंगे कि आप आपको क्या लगता है कि अब आगे कहां मार्केट जा सकता है। मैं आपको दिखा देता हूं। देखो अभी एक मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, टेन थर्टी से ऊपर निकल गया तो मैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाता हूं। और यहां पे अगर मैं देखूं तो फिलहाल मेरा जो है डाउन साइड का व्यू है, मैं डाउन साइड का ट्रेड यहां पे लेना पसंद करूंगा, यानी कि साइडवेज टू डाउन साइड। ठीक है, तो अगर मैं यहां पे ट्रेड अगर कोई प्लान करता भी हूं, फिलहाल तो दोनों ई एम एस जो हैं आपस में चिपक गए हैं, तो ट्रेड लेना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। तो कम रिस्क के साथ में अगर मैं यहां पे एंटर करता हूं तो ये होगा मेरा एंट्री पॉइंट, ये कैंडल का लो, और मेरा जो स्टॉप लॉस वाला पॉइंट होगा वो होगा इस कैंडल का हाई वाला एरिया। हालांकि ये रिस्की ट्रेड है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि दोनों ई एम एस अभी भी आपस में टच हो रहे हैं, चिपके हुए हैं। जब भी ई एम एस के बीच में गैप ना हो वो ट्रेड रिस्की होता है। और भी डिटेल में समझना है, संडे के लाइव सेशन में पूरा आपको एक्सप्लेन करूंगा। टारगेट क्या रहेगा सर? यहां पे मैं one is to one point five के टारगेट पे भी निकल सकता हूं, इतना भी अगर मुझे मिल जाता है तो गुड है। हालांकि ये रिस्की ट्रेड है, मैं आपको फिर से बता दूं, लेकिन अगर किसी को लेना है, अग्रेसिव कोई ट्रेडर है तो यहां पे ले सकता है, कैंडल हाई का स्टॉप लॉस रख के डाउन साइड का पुट बाय करके चल सकता है। ठीक है जी, ये थी एक छोटी सी कोशिश आपको समझाने की किस तरीके से ट्रेड जो है प्लान किया जाता है। एंड I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर पूछना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकता है। Thank you so much.